कल बड़े अच्छे समाचार हमारे सब के सामने आए हैं आज सुभ़ न्यूस पेपर में पड़ा महराश्ट्र सरकार में माननीय मुख्यमंत्री श्री एकनास जी सिंदे उन्होंने कलिया घोसित किया कि गाय को गव माता को राज्य माता का दरज्जा गया गया उन्होंने गोसित किया कि अब ये गव माता नहीं कही जाएगी ये राज्य माता कही जाएगी ये हमारी परंपरा है और भारत के सारे के सारे धर्म चाहे हिंदु धर्म हो चाहे जैन धर्म हो चाहे बवतु धर्म हो चाहे सिख्य धर्म हो यह देशे से निकले हुए सारे के सारे धर्मा गव माता को पूछनिया और वंदनिया मानते हैं कई बार ऐसी घटनाए हमारी आँखों के सामने आती है यह गाई 정도로 मारा जा रहा है काटा जा रहा है पीटा जा रहा है उसको कतल खाने में ले जाय जा रहा है लेकिन ये राज्य माता गोशित करके एक बहुत अच्छा कदम महराश्ट्र सरकार ने उठाया है और पूरे जहिन समाज की ओर से माननी ये मुख्यमंत्री श्री एकनाश्जी सिंदे को जितने धन्यवाद दे उतने कम है ऐसा विचार आना ऐसे भाव भीतर में जगरे जब तक भीतर में जीवदया का यह भाव नहो तब तक ऐसे कार्य करने का आदमी को खयाल तक नहीं आता ऐसे कार्य करने का आदमी को विचार तक नहीं आता तेकिन यह संस्कूरुति यह भारत की संस्कूरुति यह संसार का एक एक प्राणी परमात्मा महावीर ने यही तो कहा कि अहिंसा पर्मो धर्म कि अहिंसा के मार्ग पर चले बिना अहिंसा का मार्ग स्विकारे बिना यह संसार में किसी का कल्यान नहीं होना है और वह मुख्य मंत्री जी को हमधाई धन्यवाद देते है कि आपके भीतर में यह जीवदया का भाव जगा आनंद है कि महराश्ट्र सरकार ने गव माता को राज्य माता के तोर पर घोशिद किया लेकिन और एक प्रतिक सा यह बात की है कि जिस तरह से यह देश की संस्कृति है जिस तरह से यह देश को पवित्रतम माना गया है जिस तरह से यह देश के एक एक व्यत्ति के भीतर जीवदया के संस्कार है जिस तरह से यह देश में गाई का महत्व है गव माता की महत्ता दिखाई गई है बड़े पुर्खों ने हमें समझाया है उस तरह से यह गव माता को मात्र राज्य माता नहीं अपितु राष्ट्र माता का दरज्जा बिलना चाहिए माननिय मुख्य मंत्री स्री ने तो घोशित कर दिया लेकिन हमें प्रतिक्षा यह बात की है कि एक दिन सोने का सुरज ऐसा होगे और माननिय प्रधान मंत्री स्री नरेंद्र भाई मुधिया गोशित करे कि गव माता को राष्ट्र माता गोशित किया जाता है पूरे भारत में जहां भी गव माता दिखी जाएगी उसका सन्मान किया जाएगा उसका बहवान किया जाएगा उसका पुजन किया जाएगा उसको मारा नहीं जाएगा उसको काटा नहीं जाएगा उसको कतल खाने ले जाया नहीं जाएगा यह गव माता राष्ट्र माता के तोर पर घोसित हो यह हम सब की प्रतिक्सा है और यह दिन जब आएगा उस दिन भारत में सोने का सूरज हो गए है